Hello everyone, welcome to my channel. So इस वीकली ज़ोडिएक रीडिंग में हम Sagittarius यानी कि धनु राशि वाले लोग के लिए देखेंगे कि उनका ये जो वीक है वो कैसा रहेगा, कौन-कौन सी एनर्जीज उनके सराउंडिंग में रहेंगी, साथ में जो भी एडवाइस होगी आप लोग के लिए मैं वो भी आपको देने की कोशिश करूँगी। सो यहाँ पे शफल कर लेते हैं कार्ड। Sagittarius, धनु राशि, हम्म, फाइव ऑफ वॉन्ड्स। काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आप लोग की लाइफ में चल रहे हैं, मेंटल कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, किसी न किसी चीज़ में जगल कर रहे हो, परेशान हो रहे हो। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि वो जो चीज़ें आपकी लाइफ में चल रही हैं ना, अम, मैं कहूँ बेवजह हैं। ये कार्ड पहले भी आ रहा था दी एम्परर का। आपको चीज़ों को ना एक मैच्योरली, मैं कहूँ एक मैच्योर वे से हैंडल करने की ज़रूरत है। हो सकता है कि आप लोग के आसपास के लोग, अम, थोड़े से स्टबर्न हों, जल्दी चीज़ों को समझ नहीं पाते हों, हाँ थोड़े से ज़िद्दी काइंड ऑफ, तो आपको ऐसा लगता हो कि आपकी मेंटलिटी मैच नहीं हो रही है, लोग आपको समझ नहीं पा रहे हैं, लोग सही को नहीं समझ पा रहे हैं। सो यहाँ पे कहा जा रहा है चीज़ों को लड़ाई झगड़े की बजाय ना, मतलब चीज़ों को आप लोग किसी स्ट्रेटजी से सॉल्व करिए और कुछ प्लान से सॉल्व करिए, मैच्योरली हैंडल करिए। बेसिकली यहाँ पे ये कहा जा रहा है जो भी एक्सपीरियंस आपको मिले हैं आम, उनसे सॉल्व करिए। दूसरी चीज़ यहाँ पे आप लोग की लाइफ में मैं देख रही हूँ आप लोग को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हुए, ये वीक की एनर्जीज ऐसी होंगी कि आप लोग, अ, मेंटली खुद को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग फील करोगे और आपकी लाइफ में अभी तक एक्सपीरियंस भी ऐसी चलते आ रहे होंगे कि छोटी एज में ही आप लोग काफ़ी मैच्योर हो गए होंगे। हो सकता है आप लोग को आपकी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिल गई हों, तो कभी-कभी उनको पूरा करने में ना आप थोड़ा सा खुद को, मैं कहूँ कि बंधा हुआ फील करते हो या फिर खुद को थोड़ा बर्डन फील कर, करते हो। ऐसी यहाँ पे एनर्जीज हैं। ओके, किंग ऑफ सॉर्ड्स वही है, प्रैक्टिकल थिंकिंग को अपनाना, एक्शन को लेना, अपनी पावर्स में फिर से आना, और जजमेंट भी है यहाँ पे, जस्टिस भी है कि आपको सबके साथ फेयर रह के चलना पड़ेगा। आप किसी को, मैं कहूँ, अ, किसी को प्रायोरिटी नहीं दे सकते, अ, सबको आपको इक्वल, मैं कहूँ कि एक इक्वल स्टेज पे आपको रखना पड़ेगा। आप लोग समझ रहे हैं मैं आपको क्या कहना चाहती हूँ। आप लोग अपनी लाइफ में किसी एक चीज़ को प्रायोरिटी नहीं दे सकते हो, आपको एक बैलेंस मेंटेन करके चलना पड़ेगा और सबके साथ जस्टिस भी करना पड़ेगा। और देखती हूँ मैं यहाँ पे, जैसे एक पार्शलिटी करना होता है ना, तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि किसी के भी साथ पार्शलिटी नहीं करिएगा। और कुछ हो सकता है कि आपको इम्पोर्टेंट डिसीजंस लेने पड़े इस वीक किसी चीज़ के रिगार्डिंग, तो थोड़ा सा वहाँ पे ना आप खुद को बहुत ज़्यादा मैं कहूँ इमोशनल भी फील करोगे, आ, परेशान भी होंगे, आपके मन में थॉट्स भी चलते रहेंगे। यहाँ पे ऐसी एनर्जीज हैं। सेवन ऑफ कप्स, चीज़ें क्लियर नहीं है। आपको एक बात बताऊं, जब तक चीज़ें आपको क्लियर ना होना तब तक कोई भी डिसीज़न नहीं लीजिएगा। यहाँ पे हालांकि किंग ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है जो बताता है कि क्लैरिटी आ रही है, बट यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स का जो कार्ड है ये कह रहा है कि चीज़ें क्लियर नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ें आप लोग की माइंड में चल रही हैं। हो सकता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा मैं कहूँ विजुलाइजेशन कर रहे हों, विजन्स कर रहे हों, ड्रीम्स आ रहे हों आपको तरह तरह के, और चीज़ें और ज़्यादा आपको कंफ्यूज कर दे रही हों। तो थोड़ा सा मेडिटेशन आपको करने की ज़रूरत है, अपने मन को शांत करने की ज़रूरत है। गुस्से में आके एग्रेसिव होके कोई भी डिसीज़न ना लें, बहुत ज़्यादा खुश होके भी कोई डिसीज़न ना लें। गुस्सा आ रहा हो, लड़ाई हो रही हो तो उस वक्त भी कोई डिसीज़न ना लें। आपको ज़रूरत है कि अपने मन को शांत करें और उसके बाद ही किसी चीज़ के रिज़ल्ट पर पहुँचें, ठीक है। मेडिटेशन करना आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मेडिटेशन का मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड भी कर दिया है, अगर आपको नहीं पता मेडिटेशन कैसे करते हैं तो आप एक बार उसे देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। और देख लेते हैं इस डेक से आप लोग के लिए क्या एडवाइस है। Sagittarius, धनु राशि, सेकेंड चक्रा, तो यहाँ पे कुछ लोगों को उनके सेकेंड चक्रा में इश्यूज हो सकते हैं। ये चक्रा बेसिकली क्रिएटिविटी को, मैं कहूँ क्रिएटिविटी को ब्लॉक कर देता है। आप लोग क्रिएटिव नहीं हो पाते हो, यहाँ पे चीज़ों के सोल्यूशन नहीं ढूंढ पाते हो। सो ये सारा कुछ इसी चक्रा में है। और अगर हेल्थ इश्यूज़ आपको कुछ चल रहे हैं तो उनको रिजॉल्व कर लीजिए। इस चक्रा पे जो भी अफर्मेशंस रहती हैं उन्हें प्रैक्टिस करिए। और ऑरेंज कलर से खुद को आ, मैं कहूँ ऑरेंज कलर का, अगर आप मेडिटेशन करते हो ना तो उस टाइम पे ऑरेंज कलर पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हम्म और देखती हूँ मैं आप लोग के लिए क्या एडवाइस है। Sagittarius, डिसीट, हम्म एक्सपीरियंसेस अच्छे नहीं रहे हैं आपके। यहाँ पे फॉरगिव भी आप लोग को बहुत सारे लोगों को करना पड़ सकता है, बट आप लोग ऐसी एनर्जी में हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, माफ़ नहीं कर पा रहे जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया है, बुरा किया है। पर माफ़ नहीं करोगे तो मैं कहूँ कि खुद ही स्टक हो जाओगे, आपके ही अंदर इश्यूज़ क्रिएट हो जाएंगे, आपके अंदर ही आपके चक्रास में ब्लॉकेज क्रिएट हो जाएंगे। तो माफ़ करिए, आगे बढ़िए उन चीज़ों से। दूसरा, यहाँ पे अवेयर भी रहिए, कौन आपके साथ क्या गलत कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। रेस्ट कर्मा पर छोड़ दीजिए, आपको कुछ गलत नहीं करना है, ठीक है, आपको गलत नहीं करना है। यहाँ पे कहा ना मैंने आपको पार्शलिटी नहीं करनी है। बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज मिल रहा है मुझे इस रीडिंग में। और देखती हूँ इस डेक से। Sagittarius, ट्रस्ट, तो यहाँ पे ट्रस्ट बिल्ड करना, आपके जो भी रिलेशंस हैं उनमें ट्रस्ट बिल्ड करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। हो सकता है कुछ ट्रस्ट इश्यूज चल रहे हों तो वहाँ पे क्लैरिटी आना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। नॉट द राइट टाइम, तो यहाँ पे मैंने कहा ना आप कोई भी डिसीज़न जल्दीबाजी में नहीं लीजिएगा जब तक आपको सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो। आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो तब भी कोई डिसीज़न नहीं लीजिएगा, बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ चल रही हों तब भी कोई डिसीज़न नहीं लीजिएगा, आराम से सोचिएगा, समझिएगा और उसके बाद डिसीज़न लीजिएगा। और यही इस वीक की एनर्जीज आ रही हैं। ओके, सो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप लोग का वीक। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपसे रेजोनेट कर रही है ये रीडिंग तो। और इस रीडिंग के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।